जब भी हम दही भल्ले खाते हैं तो हम क्या चाहते हैं? यही कि दही भल्ले एकदम सॉफ्ट, जूसी, फूले फूले होने चाहिए, जो खाते ही मुंह में घुल जाएं। और ऐसा करने के लिए दही भल्ले बनाते समय उनमें बेकिंग पाउडर या सोडा का इस्तेमाल तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहते, और साथ ही दाल को काफ़ी देर तक फेंटना भी ना पड़े। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे दही भल्ले बनाने की ऐसी नई ट्रिक शेयर करूंगी कि आप चुटकियों में बहुत ही आसानी से और बहुत ही बढ़िया दही भल्ले बना पाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि ये नई रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। सुपर सॉफ्ट दही भल्ले बनाने के लिए हमें चाहिए होगी उड़द दाल। स्पेशली उड़द दाल से ही दही भल्ले बनाए जाते हैं, लेकिन यदि आप चाहें तो मूंग दाल से भी दही भल्ले बना सकते हैं। मैं दोनों तरीक़ों से ही बनाती हूँ और दोनों दालों से ही दही भल्ले खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, क्योंकि उड़द दाल होती है ना, वो हर कोई नहीं खा पाते हैं। इस वजह से यदि आप चाहें तो मूंग दाल ले सकते हैं उड़द दाल की जगह, और चाहें तो उड़द दाल और मूंग दाल को मिक्स करके भी ले सकते हैं। अब सबसे पहले इस उड़द दाल को हमें अच्छे से धो लेना है और यहाँ पर मैंने एक कप उड़द दाल ली है और आप देखेंगे कि एक कप उड़द दाल से कितने सारे दही भल्ले हम बनाकर तैयार करेंगे। अब उड़द दाल को पानी में डालकर तीन से चार घंटे भिगोएंगे। उड़द दाल जब अच्छे से भीग गई थी तो मैंने इसे एक घंटा फ्रिज में रख दिया था ताकि ये अच्छे से ठंडी हो जाए। इसका कारण क्या है ये भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो यहाँ पर देखिए उड़द दाल है वो काफ़ी अच्छे से भीग गई है, तोड़कर देख रहे हैं तो आसानी से टूट रही है। तो अब इस उड़द दाल का सारा पानी निकालते हुए इस दाल को हम डालेंगे एक ग्राइंडर जार में। अब इस उड़द दाल को हम बाद में पीसने के बाद हाथ से नहीं फेंटेंगे, क्योंकि यदि हाथ से फेंटेंगे तो लगभग आपको पंद्रह से बीस मिनट इसे फेंटना पड़ेगा। तो इससे बचने के लिए उड़द दाल को हम मिक्सी में ही फेंट लेंगे, यानी जब ये पिस जाएगी उसके बाद भी हम मिक्सी को थोड़ी देर चलाएंगे तो उड़द दाल एकदम फाइन भी हो जाएगी और साथ ही इसमें बढ़िया एरेशन हो जाएगा। तो उस वजह से जो दही भल्ले बनेंगे वो बहुत ही अच्छे फूले फूले बनेंगे। लेकिन यदि हम सीधे ही ऐसे उड़द दाल को पीसते गए तो मिक्सी के गर्म होने की वजह से उड़द दाल भी गर्म हो जाएगी और दही भल्ले हार्ड बनेंगे, सॉफ्ट नहीं होंगे और साथ ही ज़्यादा फूलेंगे भी नहीं। तो इससे बचने के लिए मैंने पहले ही फ्रिज में रखकर उड़द दाल को अच्छे से ठंडा कर लिया था और अब पीसते वक्त इसमें थोड़ी सी आइस क्यूब्स भी डाल देंगे। तो इससे उड़द दाल मिक्सी के अंदर ही हम अच्छे से फेंट पाएंगे, तो हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और ये गर्म भी नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने उड़द दाल को पीस लिया है और ये कितनी ज़्यादा फ्लफी हो गई है, एकदम क्रीमी टेक्सचर हो गया है इसका। तो इसे चेक करने के लिए पानी में इस तरह से आप बैटर डाल कर देखें तो देखिए जैसे ही पानी में हमने उड़द दाल डाली है तो ये ऊपर ही फ्लोट कर रहा है। तो आप सोच सकते हैं ये कितना ज़्यादा बढ़िया बैटर बन करके तैयार हो गया है, जो नॉर्मली हम पंद्रह बीस मिनट की मेहनत के बाद तैयार कर पाते हैं। तो जितने में आप उड़द दाल को फेंटेंगे उससे पहले तो दही भल्ले आप फ्राई करके तैयार भी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से इस ट्रिक को अपनाते हुए बहुत ही कम मेहनत में बहुत ही बढ़िया दही भल्ले बनाकर हम तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से बैटर जब मैं गिरा रही हूँ तो आप देख सकते हैं ये अपनी शेप भी मेंटेन किए हुए है। तो चलिए अब दही भल्ले हम फ्राई कर लेते हैं। अब फ्राई करते समय हमें इस बात का ख्याल रखना है कि जो दही भल्ले हैं वो ज़्यादा गर्म तेल में फ्राई ना करें। यदि ज़्यादा गर्म तेल में आप इन्हें फ्राई कर लेंगे तो ये अच्छे से फूल नहीं पाएंगे। तो इसके लिए जब भी आप दही भल्ले फ्राई करें तो इसके लिए क्या करें कि तेल को पहले अच्छे से गर्म कर लें ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। फिर गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें। जब तेल हल्का गर्म हो तब थोड़ा थोड़ा बैटर इस तरह से डालते जाएँ तो बहुत ही बढ़िया दही भल्ले आपके फूलेंगे। वैसे तो मैं दही भल्ले कह रही हूँ इन्हें बार बार, लेकिन अभी तो ये खाली भल्ले ही हैं, दही तो हम बाद में डालेंगे। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि जो भल्ले हैं ना वो कितने बढ़िया गोल गोल हो गए हैं। और जब ये बढ़िया गोल हो जाएंगे ना तो अपने आप ही गोल होते जाएंगे और इस तरह से कढ़ाई में पलटते जाएंगे। और नहीं पलट रहे हैं तो जब ये नीचे से थोड़ी से फ्राई हो जाए उसके बाद इन्हें पलट कर अच्छे से फ्राई कर लें। तो ऐसे देखिए जब हमने बैटर गिराया तो बिल्कुल भी वो नीचे तले में जाकर नहीं बैठा, क्योंकि बैटर में बढ़िया एरिएशन हो गया था। साथ ही ये बढ़िया से फूल भी गए हैं। साथ ही यदि आपने ये भी गौर किया होगा कि जब मैं बैटर गिरा रही थी कढ़ाई में तो उसमें काफ़ी चोंच निकल रही थी, लेकिन जब ये फूले तो बढ़िया से गोल गोल हो गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया गोल्डन कलर आने तक मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है। और अब दूसरा बैच फ्राई करने से पहले, क्योंकि तेल पहला बैच फ्राई करते समय काफ़ी गर्म हो गया था, तो फिर से मैंने इसे थोड़ा ठंडा कर लिया है। और जब ये हल्का गर्म हो गया है तब मैंने ये भल्ले इसमें डाल दिए हैं। तो ये बैच भी बहुत ही बढ़िया से फूल गया है। और इस तरह से हम बहुत ही कम मेहनत में बढ़िया फूले फूले स्पंजी दही भल्ले बनाकर तैयार कर सकते हैं। और चलिए एक भल्ला मैं आपको पास से दिखाती हूँ। जैसे ही मैं इसे प्रेस करूँगी तो ये पूरा ही पिचक जाएगा, क्योंकि इसमें काफ़ी बढ़िया एरिएशन हो गया है। और अब हम दही भल्लों को पानी के अंदर सोक करेंगे। जो पानी है वो रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, गर्म पानी का इस्तेमाल ना करें। यदि दही भल्ले हैं वो बहुत ही ज़्यादा ठंडे हैं, यानी उन्हें आपने फ्रिज में स्टोर रखा है, तब आप हल्का गर्म पानी ले सकते हैं। अब इस पानी में हम क्या करेंगे, बढ़िया फ्लेवर भी आ जाए, साथ ही जो भल्ले हैं वो इजीली डाइजेस्ट भी हों, इसके लिए इसमें थोड़ा सा डाल दें हींग का पाउडर और नमक डाल दें और बढ़िया से मिक्स कर लें। तो इससे भल्लों में फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है और साथ ही ये इजीली डाइजेस्ट भी रहते हैं। तो ये स्टेप आप ज़रूर से करें।
इसके साथ साथ मैं पानी में ही थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा सा पुदीना पाउडर भी डाल सकते हैं, उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा लगेगा। अब ये जो भल्ले हैं वो हम इस पानी के अंदर सोक कर लेंगे और आप देखेंगे जैसे ही हम भल्ले पानी के अंदर डालेंगे तुरंत ही इनका कलर है वो लाइट होने लगेगा और साथ ही ये फूलने भी लगेंगे। तो देखिए कैसे ही इसका पानी में डालते ही कलर चेंज होने लगा है। अब मैं दस से पंद्रह मिनट के लिए इन भल्लों को पानी में ही रहने देती हूँ। तो जब तक ये भल्ले सोक हो रहे हैं पानी के अंदर, हम दही बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए लगभग एक के जी मैंने फेंटा हुआ दही लिया है और ये ताज़ा दही है, ज़्यादा खट्टा दही का इस्तेमाल ना करें। दही के अंदर थोड़ी सी पीसी हुई चीनी ऐड कर देंगे जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसमें ऐड करेगी और साथ ही इसमें काला नमक और भुने हुए जीरे का पाउडर भी ऐड कर लें। तो यदि आप सिर्फ ऊपर से इसके ऊपर लाल मिर्च पाउडर वगैरह या चटनी वगैरह डालकर भी खा रहे हैं ना, तो भी आपको इसमें टेस्ट के अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हमने दही के अंदर ही फ्लेवर ऐड कर दिया है। अब जो भल्ले हैं ये देखिए फ्रेंड्स कितने बढ़िया से फूल गए हैं। मैंने इन्हें खाली पंद्रह से बीस मिनट ही रखा है। यदि आप ज़्यादा देर तक रखेंगे ना तो भल्ले होते हैं वो फिर टूटने लगेंगे इस तरह से प्रेस करते समय, तो बहुत ज़्यादा देर तक भी इन्हें नहीं रखना है। अब इन भल्लों को हम निचोड़ते जाएंगे और दही के अंदर ऐड करते जाएंगे। तो अब दही के अंदर डालकर आप तुरंत इसे सर्व कर सकते हैं और यदि आपके पास टाइम है तो आप पंद्रह से बीस मिनट दही के अंदर भी इन्हें सोक कर सकते हैं। सारे भल्ले मैंने दही में ऐड कर लिए हैं और एक भल्ला मैंने बचा लिया है ताकि अच्छे से मैं भल्ले का टेक्सचर आपको दिखा पाऊँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने इसके ऊपर चाकू लगाया कितनी आसानी से जो भल्ला है वो कट हो गया है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और आप देख सकते हैं अंदर से ये कितना ज़्यादा स्पंजी है। तो इस तरह से जब हम भल्ला बनाते हैं तो वो इजीली डाइजेस्ट भी होता है, बिल्कुल भी हैवी नहीं लगता है खाने के बाद और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए अब ये दही भल्ले बनकर तैयार हैं, इन्हें सर्व कर लेते हैं। इन दही भल्लों को ऊपर से आप थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, चाट मसाला वगैरह डालकर भी सर्व कर सकते हैं। और यदि आपके पास मीठी चटनी और हरी चटनी है तो वो डालकर सर्व करेंगे तो फिर तो टेस्ट का क्या ही कहना, ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो इस तरह से ये हमारे सुपर सॉफ्ट दही भल्ले बन करके तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये दही भल्ले बनाने का नया आइडिया, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। मैं फिर से मिलूंगी आपको एक ऐसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।